Hey guys, this is Aniket. तो गाइस कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस अगर आप सोच रहे हो कि आप Lateral Entry का फॉर्म इस बार भरोगे और आप Lateral Entry की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। तो गाइस जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lateral Entry के syllabus के बारे में और Lateral Entry के एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो गाइस सबसे पहले इसमें हम बात कर लेते हैं Lateral Entry का एग्जाम पैटर्न कि भाई इसका एग्जाम पैटर्न कैसे होता है, और उसके बेसिस पे देख लेते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन आता है और उसके बेसिस पे मैं आपको syllabus बताऊंगा। और एक बात और बता दूं, ये जो syllabus मैं आपको बता रहा हूं, ये syllabus मैंने ऐसे ही अपने मन से नहीं बोल दिया, मैंने प्रीवियस फाइव ईयर का क्वेश्चन होता है और उसमें देखा है और उसके बेसिस पे मैं आपको ये syllabus निकाल करके बता रहा हूँ। तो मैंने बहुत मेहनत करी है, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक करना। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, आपको यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिए जाएंगे टोटली हंड्रेड क्वेश्चन होगा और वो हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। और इसके लिए आपको जो टाइम दिया जाएगा वो टू आवर्स का टाइम दिया जाएगा, मतलब दो घंटा का आपको टाइम दिया जाएगा। ये जो आपका क्वेश्चन होगा वो दो पार्ट में बटेगा, मैथ्स और साइंस के पार्ट में। और इसमें जो आपका मैथ्स होगा क्वेश्चन नंबर वन से फिफ्टी तक आपका मैथ्स होगा और उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन से लेके हंड्रेड तक आपका साइंस होगा। तो गाइज ये जो साइंस है इसमें आपका तीन सब्जेक्ट रहेगा, मतलब ये जो पचास क्वेश्चन है इसमें आपका तीन सब्जेक्ट रहेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो यहाँ पे मैथ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि एक से पचास मतलब कि टोटली फिफ्टी क्वेश्चंस आपको मैथ्स के दिए जाते हैं। तो ये आपका पैटर्न हुआ। तो गाइस syllabus बताने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको ये syllabus अच्छा लगे और उसके बाद आप चाहो कि मैं Lateral Entry की तैयारी कराऊँ तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताना, क्योंकि जब तक आप कमेंट करोगे नहीं मेरे को पता नहीं चलेगा कि आपको मेरी ज़रूरत है, आपको मेरा नीड है। तो सबसे पहले आप वीडियो देखो, syllabus समझो, अगर आपको syllabus अच्छा लगता है, समझ में आता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं मैथ्स के syllabus के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें मैथ्स के syllabus के बारे में तो सबसे पहले आपको एचसीएफ और एलसीएम वाले कंसेप्ट पे क्वेश्चन आता है कि आ, कोई दो नंबर आपको दिया रहेगा, उसका आप एचसीएफ निकालो, एलसीएम निकालो और product of number into sum of number करो तो इक्वल होता है। ऐसा क्वेश्चन आपको क्लास टेंथ के चैप्टर वन में आपको देखने को मिल जाएगा, एचसीएफ और एलसीएम वाला क्वेश्चन। और उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट है आपका rational and irrational number. Rational और इरेशनल नंबर आपको फाइंड करने आना चाहिए और आपको पता करने आना चाहिए कि कौन सा नंबर रैशनल है और कौन सा नंबर इरेशनल है। और उसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें आपको बात करें तो वो आपका है पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल बहुत ही अच्छा चैप्टर होता है और इससे काफ़ी ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन आता है। तो पॉलिनोमियल भी बहुत अच्छा चैप्टर है, पॉलिनोमियल्स को भी बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको। और यहाँ पे जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ये आपका कोई हाई लेवल पे नहीं पढ़ना है आपको, बस बेसिक बेसिक आपको समझ लेना है, क्योंकि एंट्रेंस में बेसिक पे फोकस किया जाता है, कोई हाई लेवल नहीं पूछा जाता है। तो आप इसका बेसिक बहुत अच्छे से करना।
और उसके बाद नेक्स्ट जो है वो आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप बहुत अच्छे से सॉल्व करने सीखो, डिस्क्रिमिनेंट मेथड से, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से, मतलब आपको सॉल्व करने आना चाहिए। और उसके बाद नेक्स्ट जो हम बात करें तो वो है सबसे important edge and boat stream problem. जो आपका एज प्रॉब्लम होता है ना, जो एज वाला, रहमान का एज है तो उसके फादर का एज कितना होगा और उसके ग्रैंड फादर का एज कितना होगा, वो वाला। और उसके बाद बोट एंड स्ट्रीम प्रॉब्लम कि भाई बोट जो है वो स्ट्रीम के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है या फिर सेम डायरेक्शन में जा रहा है। और इसी में एक ट्रेन वाला भी प्रॉब्लम आता है, तो बोट स्ट्रीम और ट्रेन भी बोल सकते हो, तो वो वाला क्वेश्चन आपको अच्छे से करना है। और उसके बाद नेक्स्ट जो है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन को भी आपको बहुत अच्छे से करना है। मेंसुरेशन का मतलब कि आपको एरिया एंड पैरामीटर्स निकालने आना चाहिए, तो एरिया और पैरामीटर वाला जो क्वेश्चन होता है उसको आपको बहुत अच्छे से करना है। नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट है आपका सर्कल। सर्कल में आपको एरिया ऑफ सेक्टर निकालने आना चाहिए, ठीक है, पैरामीटर ऑफ सेक्टर निकालने आना चाहिए। और सर्कल में साथ ही साथ आपको टेंजेंट वाला जो प्रॉपर्टी होता है सर्कल का, कि टेंजेंट परपेंडिकुलर होता है रेडियस से, वो प्रॉपर्टी, मतलब आपको सर्कल बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। और अगर नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है आपका AP, arithmetic progression. Arithmetic progression का जो आपका बेसिक बेसिक क्वेश्चंस है उनको आप अच्छे से कर लो, उससे भी क्वेश्चन आता है। और इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है, नेक्स्ट टॉपिक है, वो आपका क्लास नाइन्थ का टॉपिक है। तो इसमें आपको बेसिक बेसिक समझ लेना है, जैसे कि उसमें है आपका क्वाड्रिलेटरल, ट्रायंगल, पैरेललोग्राम, ट्रेपेजियम। इसमें आपको बेसिक कंसेप्ट होना चाहिए कि क्वाड्रिलेटरल जो फिगर होता है उसका एरिया कैसे निकालते हैं, उसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होता है, ट्रायंगल का क्या प्रॉपर्टीज़ होता है, पैरेललोग्राम का क्या प्रॉपर्टीज़ है, ट्रेपेजियम का क्या है। तो ये सब बेसिक कंसेप्ट है, इसको आप अच्छे से करो। नेक्स्ट अगर बात करें तो बहुत ही अच्छा चैप्टर, अपने आप में बहुत ही बड़ा चैप्टर है ये, trigonometry and application of trigonometry. Trigonometry और एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री से अप्रॉक्स सात से आठ क्वेश्चन आ जाता है दोनों से मिला के। अकेले ट्रिग्नोमेट्री से पाँच क्वेश्चन आ जाता है जो कि आपका पाँच मार्क्स का होता है। और एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो दो तीन क्वेश्चन उससे भी आ जाता है। तो आप ट्रिग्नोमेट्री को बहुत अच्छे से कीजिएगा, केवल बेसिक करना है आपको, केवल बेसिक, कोई हाई लेवल नहीं, कोई प्रूफ करने नहीं देगा आपको, बस वैल्यू फाइंड करने देगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट है आपका surface area and volume. Surface area and volume में आपको जैसे कि सिलेंडर का एरिया निकालने बोल सकता है, उसके बाद स्पेयर का एरिया निकालने बोल सकता है, फ्रस्टम का एरिया निकालने बोल सकता है। तो इसमें बहुत सारे फिगर होते हैं, सिलेंडर, फ्रस्टम, फिर उसके बाद आपका सर्कल, कोन, इट बहुत सारे फिगर होते हैं। तो आप इन सब फिगर का एरिया निकालने, पैरामीटर निकालने का रूल आपको आना चाहिए। और उसके बाद जो लास्ट टॉपिक की बात करें तो लास्ट टॉपिक है जो कि जिससे भी क्वेश्चन आता है, आप सोचोगे कि शायद ऐसे क्वेश्चन नहीं आता है, तो ये जो लास्ट टॉपिक है इस पर अप्रॉक्स तीन से चार क्वेश्चन आता ही आता है, वो है आपका प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है और इसमें आपको जो डाइज वाला क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, डाइज और साथ ही साथ जो आपका कार्ड वाला क्वेश्चन होता है वो।
तो डाइज और कार्ड वाला क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कीजिएगा। तो गाइज यही आपका Lateral Entry का syllabus जो कि मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से निकाला है। तो अगर आपको कुछ और भी एक्स्ट्रा लगता है तो आप पढ़ सकते हो, कोई ये नहीं है। और मैं यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई इतना पढ़ लोगे तो आप टॉप कर जाओगे, हाँ, लेकिन इतना पढ़ लोगे तो आपका सारा टॉपिक कवर हो जाएगा। आप एग्जाम में अगर बैठोगे तो वहाँ पे आप चुपचाप से इधर उधर देखते नहीं रहोगे, आप कुछ ना कुछ करोगे, क्योंकि आ, इसी टॉपिक्स में से आपका एग्जाम में आएगा, ठीक है। और अगर आपको और फर्दर और अच्छे से पढ़ना है तो आप क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ को बहुत अच्छे से कर लीजिए, इलेवेंथ और ट्वेल्थ पे फोकस मत कीजिए। क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ आपके लिए है, उसको आप बहुत अच्छे से करो, आपका Lateral Entry का एग्जाम आपके लिए वेट कर रहा है। उसके बाद हम बात करें फिजिक्स के बारे में, तो फिजिक्स में बेसिकली आपको चार से पाँच चैप्टर पढ़ने हैं। पहला लाइट को अच्छे से पढ़ना है, और लाइट के साथ ही साथ उसी में आपको ह्यूमन आई को भी पढ़ लेना है कि भाई मायोपिक पर्सन को क्या कौन सा चश्मा लगता है, हाइपरमेट्रिया वाला को कौन सा चश्मा लगता है, तो वो सब आपको बहुत अच्छे से पढ़ लेना है लाइट में। और नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है आपका इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी में आपको रेसिस्टेंस, ओम्स लॉ और Joule effect, Joule law of heating effect, वो सब पढ़ लेना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और उसके बाद नेक्स्ट है मैग्नेटिज्म। मैग्नेटिज्म मतलब magnetic effect of electric current. तो magnetic effect of electric current में इलेक्ट्रिक जनरेटर, इलेक्ट्रिक मोटर का जो कंसेप्ट होता है ना, वो आप अच्छे से पढ़ लेना, फ्यूज वायर का काम, लीव वायर का काम, वो सब। और जो चौथा चैप्टर है वो एक ऑप्शनल चैप्टर है आपके लिए, अगर आप चाहो तो आप पढ़ सकते हो, नहीं चाहो तो मत पढ़ना। इस पर कभी एक आध क्वेश्चन मैंने देखा, प्रीवियस पाँच साल के क्वेश्चन में मैंने एक दो क्वेश्चन बस देखा है। तो अगर आप चाहो तो पढ़ सकते हो, नहीं तो फिर छोड़ देना। है वो जो चैप्टर है वो है आपका मोशन एंड फोर्स, जो कि क्लास नाइन्थ का है। तो मोशन और फोर्स को अगर आप चाहो तो बेसिकली पढ़ सकते हो, और नहीं चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, टाइम मिलेगा तो पढ़ लेना। तो गाइस बेसिकली आपको फिजिक्स में बस यही चैप्टर्स कर रहे हैं तो आपका जो फिजिक्स का पंद्रह क्वेश्चन आएगा वो आपका कंप्लीट हो जाएगा, इसी से आता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें तो आपका है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में आपको पढ़ना है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स को। मेटल और नॉन मेटल से क्वेश्चन आ रहे हैं बार बार, तो मेटल और नॉन मेटल को पढ़िए, साथ ही साथ एलॉय को पढ़िए कि एलॉय क्या होता है, एलॉय कितने तरह के होते हैं, और उसमें साथ ही साथ पढ़िए मेटलर्जिकल प्रोसेस को, जैसे कि कैल्सिनेशन। तो कैल्सिनेशन पूछ देगा कि किसके प्रेजेंस में होता है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है या नहीं होता है, ठीक है। फिर उसके बाद रोस्टिंग, सल्फाइड और को कैसे अलग करते हैं, कौन सा प्रोसेस लगाते हैं, कुछ रिड्यूसिंग एजेंट का नाम दिया जाएगा आपके सामने। तो बेसिकली आपको मेटल, नॉन मेटल, एलॉय और मेटलर्जी को अच्छे से पढ़ना है। इसको अगर आप अच्छे से कर लेते हो तो अप्रॉक्स पाँच से छः क्वेश्चन तो यही आपको दिला देता है। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो उसमें आपको पढ़ना है एसिड बेस एंड सॉल्ट्स। तो एसिड बेस एंड सॉल्ट्स में आपको पूरा एसिड बेस एंड सॉल्ट नहीं पढ़ना है, आपको बेसिकली क्या पढ़ना है कि जो हम लोग वॉशिंग सोडा बनाते हैं, जो हम लोग ब्लीचिंग पाउडर बनाते हैं, वो कैसे बनता है, ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला क्या है, ठीक है। तो ये सब चीज़।
और उसके बाद है आपका डिफरेंट केमिकल रिएक्शन, जो अलग-अलग तरह के केमिकल्स रिएक्शन होते हैं, जो इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन होते हैं, उसको आपको याद कर लेना है कुछ केमिकल्स रिएक्शन को। और साथ ही साथ जैसे कि डिफरेंट कंपाउंड नेम, तो जैसे कि इसमें है आपका H G S, H G S को हम लोग सीनाबार बोलते हैं। तो इस तरह से आपका जो डिफरेंट कंपाउंड नेम होता है ना, वो सब आपको अच्छे से याद कर लेना है। तो बेसिकली केमिस्ट्री में आपको फोकस करना है metal, non metal, alloy, metallurgy पे, और एसिड बेस सॉल्ट में जो कंपाउंड होता है उस पर, और कुछ रिएक्शंस को आपको अच्छे से समझ लेना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें बायोलॉजी के बारे में, तो गाइज अगर हम बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में आपको आपके पूरे बॉडी पार्ट्स को बहुत अच्छे से पढ़ना है। जैसे कि हार्ट में आपसे ये पूछ सकता है मैं हार्ट का कितना चैम्बर है, तो चार चैम्बर है। हार्ट में जो वेल्व रहता है उस वेल्व का क्या नाम होता है, तो ट्राइकस्पिड वेल्व नाम होता है। तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो अगर आप हार्ट को बहुत अच्छे से समझोगे तो खुद ब खुद ये सब क्वेश्चन आपके सामने क्लियर होते जाएंगे। तो हार्ट पढ़ लेना आप अच्छे से, फिर उसके बाद लंग्स पढ़ लेना, और उसके बाद डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ लेना। डाइजेस्टिव सिस्टम में आपको पूछ सकता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन कितना बड़ा है, उसमें कितना पार्ट्स होता है। और उसके बाद किडनी पढ़ लेना, किडनी के बाद ब्लड पढ़ लेना, ब्लड के बाद लिम्फ पढ़ लेना जो कि ब्लड के जैसा ही होता है, और साथ ही साथ ब्रेन पढ़ लेना। तो बेसिकली ये सब आपके बॉडी पार्ट्स है और इनसे ही क्वेश्चन आता है। तो बेसिकली इससे आपको छः से सात क्वेश्चन आ जाएगा। और उसके बाद अगर दूसरा टॉपिक की बात करें तो दूसरा टॉपिक है आपका अमीबा। अमीबा को अच्छे से पढ़ लेना। जैसे कि अमीबा जो होता है वो एक सीडोपोडियन बोल सकते हो ऑर्गेनिज्म है, तो उसका थोड़ा सा एक नया प्रॉपर्टी होता है, उसका एक खुद का प्रॉपर्टी होता है, तो अमीबा को पढ़ना ज़रूरी है, उस पर भी क्वेश्चन आता है। अमीबा पढ़ लेना। प्लांट में आप पढ़ लेना जाइलम एंड फ्लोएम के बारे में, मतलब प्लांट का पूरा फंक्शन समझ लेना कि कैसे कैसे प्लांट अपना खाना बनाती है, प्लांट में कौन सा हार्मोन होता है, ग्रोथ के लिए कौन सा हार्मोन होता है। जैसे कि आ, मैं एक एग्जांपल दूँ तो जैसे कि आपका आम का पेड़ है तो उसमें आम पेड़ में ही पक जाता है, तो उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, तो जैसे कि उसमें रिस्पॉन्सिबल होता है एब्सिसिक एसिड। तो ये सब बात आपको प्लांट में पढ़ना है, ठीक है, कि उसका ग्रोथ के लिए कौन सा हार्मोन है, उसको रोकने के लिए कौन सा हार्मोन है, उसमें कोई भी चीज़ है तो उसको पकाने के लिए कौन सा हार्मोन है, तो ये सब चीज़ आपको प्लांट में पढ़ने हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका food chain and food web. Food chain और फूड वेब आपने बचपन से पढ़ते आ रहे हो, तो फूड चेन और फूड वेब को अच्छे से समझ लेना, इस पर एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं। तो गाइस बेसिकली यही है आपका syllabus जो कि आपका मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का है। और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ठोको, सब्सक्राइब करो। और गाइज अगर आपको चाहिए कि मैं lateral entry के स्टडी के ऊपर वीडियो बनाऊँ, lateral entry की तैयारी कराऊँ, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। अगर आपका कमेंट आएगा तो मेरे को समझ में आएगा कि आपने, आपको ज़रूरत है मेरी, तो मैं वीडियो बनाऊँगा।